नमस्कार विद्यार्थी मित्रों, आपने काव्य पाँच सुना, सस्वर गान किया और समझ भी लिया। अब आगे इसके अभ्यास और स्वाध्याय लिखते हैं। <clears throat> अभ्यास का प्रश्न एक लिखने की आवश्यकता नहीं है क्योंकि यह है सस्वर गान करना। अब दूसरा प्रश्न, दूसरा मैंने लिख दिया है और फोटो भेज रही हूँ, आपको उसमें से देखकर लिखना है। एक बात का ध्यान रहे, प्रश्न दो, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। इसमें पहला प्रश्न है वो आपको अपने आप लिखना है, दूसरा, तीसरा और चौथा मैंने लिख दिया है। पहला प्रश्न है, आप क्या क्या कर सकते हैं, आपको लिखना है आप क्या क्या कर सकते हैं। आप साइकिल चला सकते हैं, आप नदी में तैर सकते हैं, आप पेड़ों पर चढ़ सकते हैं, आप खाना बना सकते हैं, आप कौन कौन से काम कर सकते हैं, ये सब आपको अपने आप लिखना है, बराबर है। आप जो भी कर सकते हैं आप लिखोगे। अब तीसरा प्रश्न, ये भी मैंने लिख दिए हैं उत्तर इसके सब, तो ये भी देखकर लिखना। चौथा प्रश्न है, निम्नलिखित काव्य पंक्तियों का भावार्थ बताइए। तो काव्य पंक्तियाँ लिखनी है, फिर उसका भावार्थ लिखना है, यह भी आपको देखकर लिखना है, बराबर है। अभ्यास पूरा हुआ। अब स्वाध्याय, स्वाध्याय का पहला प्रश्न मैंने लिख दिया है, तीन प्रश्न है इसके, ये सब मैंने लिख दिए हैं, फोटो है उसमें से देखकर आप लिख लेना। प्रश्न दो, दो, तीन और चार मैं समझा देती हूँ, आपको उसमें से देखकर लिखना है। तो प्रश्न दो है, उचित जोड़ मिलाइए। तो आपको अ में जो पांच लिखे हैं उनको लिखना है और ब में उनके सही उत्तर उनके सामने ही लिखना है। अ में पाँच है और ब में छः है, तो ध्यान रहे एक अधिक है, जो गलत है आपको निकाल देना है। बराबर समझ में आ गया, जोड़ मिलाना है। प्रश्न तीन, निम्नलिखित प्रश्नों के सही विकल्प के सामने सही कीजिए। तो आपको उनके प्रश्न भी लिखने हैं, सभी विकल्प भी लिखने हैं, फिर सही विकल्प के आप सामने सही का निशान लगाना है, बराबर है। अब प्रश्न चार, बराबर से समझना। नीचे दिए गए शब्दों के विरुद्धार्थी शब्द देकर वाक्य में प्रयोग कीजिए। तो उदाहरण दिया गया है, जैसे कि धरती, उसका विरुद्धार्थी शब्द है आकाश, उसका वाक्य है पक्षी आकाश में उड़ रहे हैं। आपको क्या करना है, तो आपको पांच शब्द दिए गए हैं, इन पांचों शब्दों को आपको विरुद्धार्थी शब्द लिखकर इन सबके वाक्य बनाने हैं, माने दस वाक्य होंगे। और जो उदाहरण के दो शब्द है उनमें से एक वाक्य बाकी है, उसका भी एक वाक्य आपको लिखना है। हम्म? आकाश का वाक्य दिया गया है, आपको धरती का वाक्य लिखना है, बराबर याद रहा। तो वाक्य कुल होंगे, उदाहरण सहित बारह वाक्य होंगे।
समझ में आ गया? प्रश्न चार, विरुद्धार्थी शब्द लिखने हैं और दोनों के वाक्य बनाकर लिखने हैं, बराबर है। मैं एक बार विरुद्धार्थी शब्द बोल देती हूँ, आपको लिखना है। अमृत विरुद्धार्थी है विष, वरदान विरुद्धार्थी है पाप, ऊंचा विरुद्धार्थी है नीचा, पाप विरुद्धार्थी है पुण्य, जीवन विरुद्धार्थी है मृत्यु। बराबर है। सबके विरुद्धार्थी शब्द मैंने बोल दिए हैं, आपको विरुद्धार्थी शब्द लिखने हैं और सभी के वाक्य बनाकर लिखना है। अभ्यास और स्वाध्याय के इतने प्रश्न लिखने हैं। अब अगले तास में स्वाध्याय का पांचवा प्रश्न और व्याकरण लिख कर दूंगी।